Hello friends काट के मिक्स कर लिया है और थोड़ा से उसमें नमक डाल देंगे और बस यहीं बढ़ा लेते हैं आज पिर मैंने चब तब तक रख दिया भजिया बनने के लिए और आपको मैं तब तक दिखाती हूं जब तक तेल हमारा घरह होता है बाहर कितना अच्छा मौसम है सिर्फ बादल बादल बिल्कुल दूप नहीं लिखनी है बारिस के बाद जैसा मौसम इंदम फ्रेस फ्रेस होता है वैसा ही पता चल रहा है इदम प्यारी इतनी हरियाली से लग रही है नहीं बहुत अच्छा मौसम है और इसमें भजिया ही खाने का मन कर अबरत है फिर भी चलते हैं आपको बताया है ही राजीरे के आटे का भजिया बहुत अच्छा बनता है वही बनाती हूं और हमारा तेल गरम हो रहा है चलते हैं इसके पास और यह देखे हमारा तेल गरम हो गया है आज कम कर देते हैं और इसमें हम भज्या डाल देते हैं जरण अब तरने के लिए आज मेरे पाज कुछ ज्यादा वजिया था तो में ने सचा उसकाज पनीर बना लेती हूं अब तो कमेंट करके बताएगा मैं पनीर बनाने के भी रिस्पी आप लोगों को शेयर करूंगी और यह देखिए हमारी भज्या हो गई है अब हम भज्या निकाल लेते हैं और इसमें तेल रहता है इसलिए इसमें टिश्यू लगा के निकालेगे व्रत में थोड़ा का महल तेल खाने का भी मन करता है जला जल बाहर की सेन दिखाते हैं बहुत ही अच्छा मौसम है आज का आज हम अकेले ही है तो मैंने सोचा नीचे याके नास्ता कर लेते हैं आज यह देखिए हाई फ्रेंट्स अब मैंने लंच कर लिया है अब चलते हैं आराम करने के लिए और जब आप काम करके फ्री होए तो अपना वेडरूम सबसे प्यारा लगता है आराम करने के लिए सबसे अच्छा बस फिर आप से मिलते हैं थोड़ी देर बाद रेस्ट करके अधिया चाहाम हो गई यह ताड़े चार बजगे है और मौसम तो मेरा वैसा ही बना हुआ है यहां का प्यारा मौसम है मस ठंडा ठंडा हो गया है और हमने चाहे बनाना शुरू किया है पानी रख दिया है इसमें डाल देते हैं चाहे की पत्ती हुआ ही रख जड़ दे लग देख उझ का द्रू कि ओ दे बना दंडा कि पत्तीW описании कर दो कर दो कर दया है कुछ के डाल देते हैं और अध्रक डाल देंगे और यह खौलने लगेगा तो इसमें हम दूड डाल देंगे और यह देखें मौसम में कोई फेर फाल नहीं आया है वैसे ही एक तम बादल बादल है तम थंडा सा मौसम है और आपको आवाज सुनाई दे रही होगी आज वाज घर बन रहे हैं उसकी आवाज आ रही है और हम यह दूड डाल देते हैं और नवी चाय खुल रही है इसको अच्छे से चला लेते हैं और हम गैस बन कर देते हैं आप चाय चान लेते हैं आपको आपको वहाँ पे कुछ टेंट जैसा दिखाए दे रहा होगा ग्लू कलर का वहाँ पे मंदिर बन रहा है और सायद संकल रिका ही मंदिर बनेगा आगे जैसे जैसे बनेगा आप लोगों को पी बताते चलेंगे अब यहीं पे एंड करते हैं ब्लॉक का थैंक्यू और जो भी हमारे सब्सक्राइब ना कियों प्लीज जरूर सब्सक्राइब करें करें